दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले कि भारत की शिक्षा व्यवस्था किस प्रकार है, किस प्रकार भारत में एक छोटे बच्चे से लेकर के एक बड़े युवा तक की पढ़ाई होती है, किस राज्य में कैसी पढ़ाई होती है, क्या भारत के सभी राज्यों में एक सी पढ़ाई होती है। आपको मालूम ही होगा कि भारत के साठ प्रतिशत से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यतीत कर रहे हैं और ऐसे में पढ़ाई की स्थिति क्या है, आपको यह भी बखूबी मालूम ही होगा। तो आइए एक नज़र हम इसमें दौड़ाते हैं कि वास्तव में भारत की शिक्षा व्यवस्था किस प्रकार है। तो शुरू के वन क्लास से लेकर के हम पीएचडी तक की पढ़ाई की बात करेंगे कि किस प्रकार पढ़ाई होता है। तो आपको मालूम ही होगा कि भारत में बहुत सारे धर्मों के लोग और बहुत सारे उच्च अमीर गरीब छोटे और बड़े लोग भी रहते हैं। यहाँ पे बहुत सारी भिन्नताएँ भी पाई जाती हैं। बहुत सारे राज्य यानी कि अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे शिक्षा व्यवस्था किस प्रकार है, यहाँ की शिक्षा व्यवस्था कैसे चल रही है, तो बता दूँ। देखिए, गवर्नमेंट के हिसाब से सीबीएसई और डीएवी को अगर हम छोड़ दें तो गवर्नमेंट विद्यालय के हिसाब से क्या होता है कि वन टू एट तक की पढ़ाई जो होती है, पहली क्लास से लेकर के आठवीं कक्षा तक की पढ़ाई सभी के अपने राज्यों की स्तर की होती है। जो भी राज्य अपना चाहे, पूरब के अरुणाचल प्रदेश से लेकर के पश्चिम के गुजरात तक और उत्तर के हिमाचल प्रदेश, कश्मीर से लेकर के दक्षिण के तमिलनाडु तक, जितने भी राज्य हैं सभी राज्य अपने भाषा के आधार पर, जो राज्य होता है उसी भाषा के आधार पर अपनी शिक्षा देते हैं आठवीं तक की। ठीक, ये राज्यों के हक की बात है। आठवीं तक की जो शिक्षा होती है वह राज्यों की, राज्य सरकार की शिक्षा की बात होती है। परंतु ज्यों ही स्टूडेंट नाइन और टेंथ में पहुंच जाता है, ठीक ना, नाइन और टेंथ में जब स्टूडेंट पहुंच जाता है तब उसकी शिक्षा केंद्र सरकार यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है उसके हाथ में चली जाती है। और सारा का सारा, चाहे आप किसी भी राज्य से पढ़ें, नाइन टेन के बाद सभी का सिलेबस एक होता है। चाहे आप झारखंड में रहकर पढ़ें, चाहे आप नागालैंड में रहकर पढ़ें या तमिलनाडु में या फिर गुजरात या फिर किसी भी राज्य में या किसी भी केंद्र शासित में पढ़ें, आपको नाइन टेंथ पूरे भारत का सिलेबस एक ही होता है। यही सवाल मैं अक्सर अपने जो टीचर होते थे उनसे पूछा करता था, लेकिन मेरे टीचर के पास इन सब का जवाब नहीं होता था। परंतु मैं बाद में जब रियलाइज हुआ तब मैं इन सब चीज़ों को खोजने लगा और मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहिए, ठीक ना। ये बातें मैं इलेवन क्लास से ही अपने टीचर को पूछा था, दो तीन बार पूछा था, वे कुछ नहीं बताएंगे इसके बारे में, बोला कि ये सब मामूली बातें हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यह मामूली बात नहीं है।
सभी को मालूम होना चाहिए कि हमारे भारत में शिक्षा की पद्धति क्या है। तो ये चीज़ तो हो गई कि एट तक अपने राज्य सरकार की शिक्षा व्यवस्था संभालती है, उसके बाद नाइन टेंथ केंद्र सरकार की शिक्षा व्यवस्था संभालती है। इलेवन ट्वेल्थ की बात कर लें तो ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन तक की इलेवन ट्वेल्थ, नाइन टेंथ से लेकर के इलेवन और ग्रेजुएशन तक, यहाँ तक कि पीजी और पीएचडी तक की पढ़ाई जो है सारा का सारा केंद्र सरकार अपने अंडरग्राउंड में लेती है। बस यह हो जाता है कि बड़े-बड़े यूनिवर्सिटी में बढ़ जाते हैं और फिर जितने भी आप हाई लेवल में जाते लगते हैं, आपकी जो शिक्षा की व्यवस्था है छोटे-छोटे स्तरों से ऊंचे उठकर बड़े-बड़े यूनिवर्सिटी में बदल जाते हैं, ठीक ना। यही अब बात कर लें कि अगर आप सरकारी नौकरियों के लिए आवेदन करते हैं, ठीक ना, तो आपको कहाँ से पूछा जाएगा। बहुत से लोग ये भी कन्फ्यूजन में रखते हैं। तो बता दूं कि अगर आप सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करते हैं तो पूरे नाइन टेंथ, ठीक ना, जो भी आप पढ़ते हैं सारा सा का सारा पूरे भारत का सिलेबस एक ही होता है। चाहे आप किसी भी राज्य से हो या किसी भी केंद्र शासित प्रदेश से, जो आपके राज्य का है वही भी दूसरे राज्य का है, यानी कि जो आप पढ़ते हैं वही दूसरे राज्य से भी पूछा जाता है। तो इसमें आपको बिल्कुल भी डरने की बात नहीं है और बिल्कुल भी बेचैनी होने की बात नहीं है। सारा का सिलेबस एक ही होता है। फिर से मैंने रिपीट कर दूं कि वन से एट तक की पढ़ाई जो होती है वह आपके राज्य सरकार का काम होता है। उसके बाद नाइन टेन और आगे की पढ़ाई जो होती है वह सारा का सारा केंद्र सरकार के काम में आता है, ठीक है ना। तो I hope कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और आपके दिमाग में कुछ नई चीज़ों का विकसित भी हो गया होगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप दूसरों को शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आपको इसी प्रकार नॉलेजफुल वीडियो यहाँ पे मिलती रहेंगी। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। हाँ, पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।